दुनिया के सबसे बड़े फिल्म फेस्टिवल में से एक कान्स फिल्म फेस्टिवल का आगाज हो चुका है मंगलवार को 76 वे कान्स फिल्म फेस्टिवल में रेड कार्पेट पर सितारों ने अपना जल्वा दिखाया फेस्टिवल में बॉलिवुड की कई एक्ट्रेसेस भी शामिल हो रही है जिन में से कई पहली बार यहां पहुँच रही है कान्स में देब्यू करने वालों में अनुष्का शर्मा से लेकर मानूशी छिल्लर और सारा अली खान भी शामिल है कान्स 2023 के रेड कार्पेट पर पहले ही दिन सारा अली खान पहुँची और उनके लुक ने हर किसी को चौका दिया पहली बार डेब्यू करने वाली सारा अली खान ने रेड कार्पेट पर भारतिय संस्कृती की छलक दिखाई उन्होंने इस इवेंट के लिए अबुजानी का डिजाइन किया हुआ आईवरी क्रीम कलर का लहंगा पहना इस आउटफिट में सारा काम क्रिस्टल मोती और रेशम से किया गया है इसके साथ ही उन्होंने डीप नेक ब्लाउस पहना जिसमें वो रोयल ब्राइट की तरह दिखाई दे रही थी इस देशी लुक को और रोयल बनाने के लिए उन्होंने लहंगे के साथ दो तरीके से दुपच्चे को ड्रेप किया एक कंधे पर पिन किया और दूसरा सिर पर हेड़ वील के तरह पहना सारा ने इस लुक को कंप्लीट करने के लिए एक्सेसरीज को भी बिल्कुल सिंपल ही रखा कानों में लहंगे से मैचिंग एरिंग्स और हाथ में डायमंड वर्क का बैंगल पेर इसके साथ ही उन्होंने लहंगे को हाइट देने के लिए हाई हील्स भी पहनी मिनिमल मेकप के साथ सारा ने अपना लुक पूरा किया एक्टरस का ये ब्राइडल लुक हर किसी को पसंद आ रहा है सारा के अलावा जन्नत एक्टरस इशा गुपता ने भी कांस फिल्म फेस्टिवल 2023 के रेट कार्पेट पर डेब्यू किया इशा गुपता ने बहुत ही रिस्की आउट्फिट पहना था सफेध हाई स्लिट गाउन में वो काफी खुबसूरत लग रही थी जैसे ही उन्होंने हाई स्लिट गाउन में वॉक किया हर कोई देखता रह गया इशा गुपता की कांस फिल्म फेस्टिवल 2023 वाली तस्वीरे सोशल मीजिया पर वाइरल हो रही है इशा गुपता ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो भी शेयर किया जिसमें वह कह रही है कि वह कांस फिल्म फेस्टिवल 2023 में इंजियन गवर्मेंट जेलिगेशन का हिस्सा बन कर बेहत खुश है। इशा गुपता ने कहा, मैं भारत सरकार और फिक्की के प्रतियाभार व्यक्त करना चाहती हूँ। भारत अब सिनेमा की दुनिया में एक वैश्विक मंच पर है। सिनेमा की दुनिया के साथ साथ पूरी दुनिया के सामने अपने देश का प्रतिमिदित्व करना मेरे लिए सम्मान की बात है। 27 मही तक चलने वाले इस फिल्म फेस्टिवल में रेच कारपेट पर कई मशूर हस्तिया नजर आएंगी। भारत से अनुषका शर्मा, मानुशी छिलर, डायना पेंटी और विजय वर्मा सहित अन्य कलकार अपने अनुठे अंदास के साथ कांस फिल्म फेस्टिवल की शुभा भढ़ाएंगे।